मम्मा, आज आप बहुत परेशान लग रही हैं, क्या बात है? हाँ बेटी, मैं बहुत परेशान हूँ क्योंकि हमारे घर में सिर्फ एक दिन का ही राशन बचा है। मुझे चिंता है कि हम कल क्या खाएंगे। लेकिन मम्मा, आप ही तो कहती हैं ना कि हमें मुश्किल समय में परेशान होने की बजाय हमें उसका डटकर मुकाबला करना चाहिए। हाँ बेटी, तुमने बिल्कुल ठीक कहा। फिर मम्मा चिड़िया घर में जो थोड़े से चावल बचे हुए थे उन्हें पकाकर एक प्लेट में ले आती है। मम्मा मम्मा, इतने से खाने से हम दोनों का पेट तो नहीं भरेगा, इसलिए खाना आप खा लें, मैं कल खा लूंगी। नहीं बेटा, मैंने ये चावल पकाने से पहले ही दो दाने खा लिए थे, इसलिए ये खाना आप खा लो। वह दोनों माँ बेटी एक दूसरे से कह ही रहे थे, तभी उनके दरवाजे पर दस्तक होती है। मम्मा मम्मा, आप ये खाना खाएं, तब तक मैं देखती हूँ कि बाहर कौन है। फिर गुड़िया जल्दी से जाती है और दरवाजा खोलती है तो वह देखती है कि एक साधु पक्षी खड़ा था।
अरे बेटी, मैं दो दिनों से भूखा हूँ, मुझे थोड़ा सा खाना दे दो।
यह सुनकर गुड़िया सोच में पड़ जाती है। कुछ देर सोचने के बाद वह बोलती है, ठीक है, आप अंदर आ जाइए, हमने अपने खाने के लिए चावल बनाए हैं, आप भी चावल खा लीजिए। फिर गुड़िया उस साधु पक्षी को अपने घर के अंदर ले जाती है। साधु पक्षी को देखकर गुड़िया की माँ बोलती है, आप आप कौन हैं? मम्मा मम्मा, ये दो दिनों से भूखे हैं, इन्होंने दो दिनों से कुछ भी नहीं खाया, इन्हें बहुत जोरों की भूख लगी है, इस खाने से इनका पेट भर जाएगा, वैसे भी हमने तो खाना खा लिया है। मम्मा, आप ही तो कहती हैं ना कि हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए। हाँ बेटा, साधु महाराज, आप अपनी गठरी रख दीजिए और खाना खा लीजिए। फिर वह साधु पक्षी अपनी गठरी वहाँ पर रखकर चावल खाने लगता है। वह भरपेट चावल खा लेता है।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद बेटी, आपने मेरी भूख मिटाई, ऊपर वाला आपकी भूख मिटाएगा। अब मैं चलता हूँ बेटी।
ऐसा कहकर वह साधु पक्षी वहाँ से चला जाता है। गुड़िया बेटी, आपको तो बहुत जोरों की भूख लगी होगी। <laughs> नहीं मम्मा, मुझे भूख नहीं लगी है। आपने कौन सा खाना खा लिया है? अरे मम्मा, वह साधु महाराज तो अपनी गठरी यहीं पर भूल गए। गुड़िया बेटी, आप उन्हें बाहर देखिए, वह अभी ज्यादा दूर नहीं गए होंगे। अंकल अंकल रुक जाइए, आप अपनी गठरी हमारे घर ही भूल गए हैं। अंकल रुक जाइए। गुड़िया थोड़ी दूर जाकर साधु महाराज को रोक लेती है।
आपकी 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 गठरी हमारे घर पर ही छूट गई थी।
अरे बेटा, ये गठरी मेरी छूटी नहीं थी, बल्कि मैंने तो जानबूझकर छोड़ा था।
आप ये क्या कह रहे हैं? मैं कुछ समझी नहीं।
बेटा, आप इस गठरी को अपने साथ ले जाएं। इस गठरी में जो भी होगा वह मेरी तरफ से आपके लिए तोहफा होगा। आप इसे अपने साथ ले जाएं।
लेकिन मम्मा मना करेगी।
बेटी, बड़ों के आगे जिद नहीं करते और आप तो बहुत समझदार हो। जाओ, इसे घर लेकर जाओ। अब मेरे यहाँ से जाने का समय हो गया है।
फिर गुड़िया मजबूर होकर वह गठरी लेकर अपने घर जाती है। मम्मा मम्मा, उस साधु बाबा ने ये गठरी लेने से मना कर दिया। उन्होंने ये गठरी मुझे दे दी और कहा है कि इसमें मेरे लिए गिफ्ट है। अरे होगा कुछ बेटी, आप अभी सो जाएं, मुझे बहुत नींद आ रही है। कल देखेंगे कि कल के लिए राशन कैसे लाना है। इतना कहकर चिड़िया सो जाती है। लेकिन गुड़िया उस गठरी को देखे जा रही थी। उसके दिल में तसल्ली ना था। वह धीरे से उस गठरी को खोल कर देखती है तो उसकी तो चीख ही निकल जाती है। मम्मा मम्मा, ये देखिए, इस गठरी में तो बहुत सारा खजाना है। गुड़िया की आवाज़ सुनकर उसकी मम्मा उठ जाती है। मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है बेटी कि जिस पक्षी के पास खाना नहीं था वो हमें इतना सारा धन कैसे दे सकता है। मम्मा, लगता है ये पक्षी कोई साधारण पक्षी नहीं था, ये आया ही हमारी मदद करने के लिए था। फिर वह दोनों माँ बेटी यह बातें करते करते सो जाती हैं। फिर अगले दिन सुबह सुबह ही चिड़िया अपनी बेटी को लेकर बाजार जाती है। वह अपने लिए महीने भर का राशन लेती है और गुड़िया के लिए गर्म टोपी और मफलर भी। कबूतर भैया, अगर आपके आसपास कोई गरीब पक्षी हो तो उसे मेरे पास भेज देना, मैं उसकी मदद करूँगी।
मगर चिड़िया बहन, आपके पास इतना धन कहाँ से आया?
मैं आपसे क्या बताऊं भैया, सब ऊपर वाले की देन है। कबूतर के पड़ोस में गौरी कवि रहती थी। हर दिन की तरह कबूतर अपने घर जा रहा था, तभी गौरी कवि उसे रोक लेती है। कबूतर कबूतर, मुझे एक रोटी दे दो खाने के लिए, मुझे बहुत भूख लगी है।
गौरी, तुम चिड़िया के पास जाओ, वो गरीबों की मदद करती है।
चिड़िया? लेकिन वो तो खुद ही गरीब है, वो क्या दूसरों की मदद करेगी?
शायद उसके घर कोई चमत्कार हुआ है, अब वो गरीब नहीं रही, बल्कि वह सभी गरीब पक्षियों की मदद कर रही है। तुम उसके पास जाओ, वो तुम्हारी भी मदद जरूर करेगी।
हैरान होकर गौरी कवि चिड़िया के घर जाती है। चिड़िया अपने घर के बाहर ही बैठी हुई थी। चिड़िया चिड़िया, ये घर तुमने कब नया बनवा लिया?
गोरी बहन, मेरा घर बहुत टूटा हुआ था तो इसे मैंने आज ही बनवाया है।
लेकिन चिड़िया, तुम्हारे पास तो कल तक एक भी पैसे नहीं थे, तो तुम्हारे पास इतने पैसे कहाँ से आए कि तुमने नया घर बनवा लिया?
फिर चिड़िया गोरी कवि को साधु वाली सारी बातें बता देती है।
ऐसा साधु पक्षी मुझे क्यों नहीं मिलता? सारे चमत्कारी काम तुम्हारे साथ ही होते हैं।
गोरी बहन, आप थोड़ी देर यहीं पर बैठिए, मैं अभी अपने घर से आपके लिए रोटी लाती हूँ।
अरे नहीं नहीं, रहने दो, मुझे नहीं चाहिए कोई रोटी वोटी, मैं तो अब उस साधु पक्षी को ढूँढने जा रही हूँ।
इतना कहकर गोरी उस साधु पक्षी को ढूँढने के लिए निकल जाती है। गोरी इधर जाती है, गोरी उधर जाती है, ऐसे ही वह सारे जंगल में घूमती है, लेकिन उसे वह साधु पक्षी नहीं मिलता। तब वह पहाड़ों की तरफ़ चली जाती है। तब वह देखती है कि एक सूखे हुए पेड़ पर वह साधु पक्षी बैठा हुआ था। फिर गोरी कवि साधु पक्षी के पास जाती है।
साधु महाराज, साधु महाराज, मैं आपके लिए खाने को लाऊं? आपको भूख लगी है? अरे नहीं नहीं, मुझे इस समय भूख नहीं है।
ठीक है, अगर आपको भूख नहीं है तो आप बिना खाए ही चिड़िया जैसी गठरी मुझे भी दे दो।
तुम ऐसा करो कि ये लड्डू ले लो और जाओ, पीपल के पेड़ पर एक बूढ़ी कबूतरी बैठी हुई है, तुम उसे ये लड्डू दे आओ।
ठीक है साधु बाबा, मैं अभी गई और अभी आई। गोरी कवि वह लड्डू लेकर पीपल के पेड़ की तरफ़ बढ़ती है। तभी रास्ते में वह एक पेड़ पर बैठती है और अपने मन में सोचती है,
वह बूढ़ी कबूतरी इतने सारे लड्डू खाकर क्या करेगी? ऐसा करती हूँ कि इसमें से थोड़े से लड्डू मैं खा लेती हूँ और उस साधु को भी क्या पता चलेगा कि इसमें से मैंने अपना पेट भरा है।
ऐसा सोचकर गोरी कवि उन लड्डुओं में से दो तीन लड्डू खा लेती है। लड्डू खाकर वह फिर से उड़ती है और बूढ़ी कबूतरी के पास पहुंच जाती है।
ये लीजिए लड्डू, इसे आपके पास साधु महाराज ने भेजा है।
अच्छा किया जो आप ये लड्डू लेकर आई, मैं सच में बहुत भूखी हूँ। लड्डू देकर गोरी कवि वहाँ से भागी भागी फिर से साधु के पास आती है।
साधु पक्षी जी, अब आप जल्दी से मुझे वो गठरी दे दो, मैं तो बहुत थक गई हूँ। अच्छा तो ऐसी बात है, लो जैसा काम वैसा इनाम।
ऐसा कहकर साधु पक्षी गोरी को एक गठरी दे देता है। वह गठरी लेकर गोरी कवि वहाँ से खुशी खुशी चली जाती है। थोड़ी दूर जाकर गोरी कवि उस गठरी को खोल कर देखती है। गोरी कवि जैसे ही वह गठरी खोलती है तो वह देखकर हैरान हो जाती है, क्योंकि उस गठरी में सिर्फ़ ईंट पत्थर भरे हुए थे।
हाय,
मैं तो लुट गई, मैं तो लुट गई। उस साधु ने चिड़िया को दिया खजाना और मुझे दिया ईंट पत्थर। गोरी कवि इतना कह ही रही थी कि तभी अचानक वह पक्षी वहाँ पर आ जाता है।
जैसा काम वैसा ही इनाम। मैं लालची और झूठे पक्षियों की मदद नहीं करता। चिड़िया एक अच्छी पक्षी है, इसीलिए मैंने उसकी मदद की। तुम बहुत ही लालची हो, इसीलिए तुम्हें ये सजा मिली है।
इसीलिए तो कहते हैं कि हम जैसा कर्म करते हैं वैसा ही हमें फल मिलता है। प्यारे दोस्तों, हमारी कहानी को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। आपका धन्यवाद। कौओं के घर में आज खुशियों का माहौल था। दोनों पति पत्नी अपने काम में लगे हुए थे। मैंने घोंसला बना दिया है और दाना भी जमा कर दिया है। अब बस तुम जल्दी से गर्म कपड़े ला दो।
गरम कपड़ा? गरम कपड़ा तुम क्या करोगी?
देख नहीं रहे हो कितनी ठंड है। कुछ दिनों तक अंडे पे गर्म कपड़ा रखना होगा। अब तुम जल्दी से जाओ और गर्म कपड़ा ले आओ। इसके बाद कालू कौवा गर्म कपड़ा लाने के लिए चला जाता है। गौरी कवि आज बहुत खुश थी क्योंकि वो आज अंडे देने वाली थी। उन्होंने अपने आने वाले बच्चे के लिए पूरी तैयारी कर ली थी। कालू कौवा उड़ते हुए टूनी चिड़िया के घर पर गया और दरवाजा खटखटाते हुए बोला,
चिड़िया बहन, चिड़िया बहन, जल्दी से दरवाजा खोलो, मैं हूँ कालू कौवा।
अरे क्या बात है कालू भैया, आप दरवाजे को इतने जोर जोर से क्यों खटखटा रहे थे?
टूनी बहन, क्या तुम्हारे पास गर्म कपड़ा है? गौरी ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है गर्म कपड़ा लेने के लिए, क्योंकि गौरी आज अंडे देने वाली है।
गर्म कपड़ा? लेकिन वो गर्म कपड़ा तो मुझसे लूसी मांग कर ले गई थी जब वो अंडे देने वाली थी।
ठीक है चिड़िया बहन, मैं अभी लूसी के पास जाता हूँ।
इधर गौरी कवि ने तीन अंडे दिए थे और वह अपने पति का बेसब्री से इंतजार कर रही थी।
लूसी बहन, लूसी बहन, चिड़िया का जो गर्म कपड़ा आपके पास है वो आप मुझे दे दें।
क्या गौरी ने अंडे दिए हैं?
हाँ, आज हमारे घर में अंडे आने ही वाले हैं।
ठीक है, ये लो गर्म कपड़ा और गौरी से कहना कि ये गर्म कपड़ा डालकर वो अपने अंडे एक दिन धूप में रख दे।
ठीक है, मैं गौरी से बता दूंगा।
कालू कौवा खुश होकर वह गर्म कपड़ा लेके अपने घर चला जाता है। ये देखो कालू जी, मैंने तीन अंडे दिए हैं। कालू कौवा यह बात सुनकर खुशी से झूमने लगता है।
ये लो गर्म कपड़ा, लूसी ने कहा है कि इसे अंडों पर डालकर उसे धूप में रख देना।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, मैं सब जानती हूँ, मुझसे मेरी माँ ने सब बता दिया है। फिर कालू और गौरी अपने अंडों पर गर्म कपड़ा डालकर उसे धूप में रख देते हैं। कालू, तुम अंडों के पास बैठो, मैं अभी नदी से पानी पीकर आती हूँ, मुझे बहुत जोरों की प्यास लगी है।
ठीक है गौरी, लेकिन थोड़ा जल्दी आना क्योंकि मुझे भी बहुत प्यास लगी है।
फिर गौरी कवि नदी पर पानी पीने के लिए चली जाती है।
मैं रात से ही बहुत काम कर रहा हूँ, मैं तो बहुत थक गया हूँ। ऐसा करता हूँ, मैं थोड़ा सो लेता हूँ।
ऐसा सोचकर कालू कौवा वहीं पर सो जाता है। कौवे को सोता हुआ देखकर कोयल अपने मन में सोचती है, मेरे लिए यही अच्छा मौका है, ये कौवा तो सो रहा है। ऐसा करती हूँ, मैं अपना अंडा इनके घोंसले में रख देती हूँ, ये सब मुझे जल्दी करना होगा। कोयल यह सोचकर कौवों के घोंसले के पास जाती है। कालू कौवा तो सो रहा था, वह उनके घोंसले में अपना अंडा रख देती है और वहाँ से जल्दी से भाग जाती है। गौरी कभी नदी पर पानी पीने गई थी, तभी उसे वहाँ पर रानो चिड़िया मिल जाती है। अरे गौरी बहन, क्या तुमने अपने अंडे दे दिए हैं? हाँ हाँ चिड़िया, मैंने अपने तीन अंडे दिए हैं। गौरी बहन, अपने अंडों का ध्यान रखना, कहीं ऐसा ना हो कि पिछली बार की तरह वह कोयल इस बार भी तुम्हारे अंडों में अपना अंडा रख जाए। यह बात सुनकर गौरी को अपने पुराने दुश्मन कोयल की याद आ जाती है। अच्छा चिड़िया, तब मैं चलती हूँ, नहीं तो क्या पता कहीं वो कोयल फिर इस बार ऐसा कर दे, मुझे जल्दी जाना होगा। फिर गौरी कवि जल्दी जल्दी अपने घोंसले की तरफ भाग जाती है। अरे कालू, जल्दी उठो, जल्दी उठो, ये कैसे हो गया? मैंने तो तीन ही अंडे दिए थे, ये अंडे आखिर चार कैसे हो गए?
गौरी, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? ये चार अंडे कैसे हो सकते हैं? मैं तो यहाँ पर जाग रहा था और यहाँ तो कोई नहीं आया था।
क्या? तो फिर मैंने ही चार अंडे दिए थे क्या?
हाँ, ऐसा भी तो हो सकता है कि तुमने ही चार अंडे दिए हो और तुम भूल रही हो।
हाँ, शायद हो सकता है कि मैंने ही चार अंडे दिए हों और मैं भूल रही हूँ। ऐसा सोचकर गौरी कभी उन अंडों पर फिर से गर्म कपड़ा डाल देती है। मैं इन अंडों को घोंसले में ले जाती हूँ, तब तक तुम दाना ले आओ। ऐसे ही दिन गुजरते हैं और वह दिन भी आ जाता है जिस दिन अंडे फूटने वाले थे। कालू और गौरी अपने अंडों के पास बैठकर अंडों से बच्चे बाहर निकलने का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। तभी एक अंडा फूटा और उसमें से बच्चा बाहर निकलता है। मैं जीत गया, मैं जीत गया, मैंने सबसे पहले अंडा फोड़ा है।
ऐसे ही फिर दूसरा अंडा टूटता है और फिर तीसरा और फिर चौथा, ऐसे ही करके चारों अंडे फूट जाते हैं।
अरे गौरी, देखो देखो, इन तीन बच्चों की चोंच तो हमारे जैसी है, लेकिन इस चौथे बच्चे की चोंच तो हमारे जैसी नहीं है। ऐसा लगता है कि ये हमारा बच्चा नहीं है।
अरे नहीं नहीं कालू, कुछ बच्चों की चोंच थोड़ी अलग हो ही जाती है। मेरी भी चोंच मेरी बहन की तरह नहीं थी।
वो चाहे जो भी हो, पर मैं इसे नहीं अपनाऊँगा, ये मेरा बच्चा नहीं है।
कालू कौवा ऐसा बोलकर अपने तीन बच्चों को अपने गले से लगा लेता है। यह देखकर वह चौथा बच्चा रोने लगता है। मैं सुंदर नहीं हूँ क्या? पापा ने मुझे गले क्यों नहीं लगाया? मैं बुरा हूँ क्या? गौरी कभी इस बच्चे को उठाकर अपने गले से लगा लेती है। अरे नहीं नहीं बच्चे, तुम बुरे नहीं हो। तीन बच्चे पापा के और तुम मेरे बच्चे हो, तुम रो मत।
सुन लो गौरी, मेरा लाया हुआ भोजन तुम इस बच्चे को मत देना।
और फिर गुस्से में कालू अपने घर से बाहर चला जाता है। ऐसे ही दिन गुजरते गए। कालू कौवा अपने तीन बच्चों से तो बहुत प्यार करता, लेकिन उस चौथे बच्चे से बिल्कुल भी प्यार नहीं करता था।
अरे जाओ जाओ, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम अपनी माँ के पास जाओ।
पापा पापा, मुझे भी यहाँ खेलने दो ना मेरे भाइयों के साथ।
अरे तुम्हें एक बार में सुनाई नहीं देता क्या? तुम जाओ यहाँ से अपनी माँ के पास।
फिर वह बच्चा रोते हुए वहाँ से चला जाता है। गौरी कवि ने अपने सभी बच्चों के सामने भोजन रख दिया था। वह सभी बच्चे अपना भोजन खाने लगते हैं, लेकिन कोयल का बच्चा अपना भोजन लेकर कालू कौवे के पास जाता है। ये लो पापा, पहले आप भोजन कर लो, फिर मैं बाद में खा लूँगा। लेकिन कालू कौवा गुस्से में वह भोजन उठाकर दूर फेंक देता है। कोयल का बच्चा यह देखकर जोर जोर से रोने लगता है।
अरे गौरी, आज रात मैं दूसरे जंगल जा रहा हूँ, तो तुम घर का दरवाजा अच्छे से बंद कर लेना।
इतना कहकर कालू कौवा दूसरे जंगल में चला जाता है। आधी रात को गौरी कवि सोई हुई थी, तभी वह कोयल उनके खिड़की के पास आ जाती है। कालू कौवा सेब के पेड़ पर बैठा हुआ था, तभी वहाँ पर रानो चिड़िया आती है। अरे कालू भैया, मैं कल दूसरे जंगल गई थी, वहाँ पर मुझे आपकी माँ मिली। वो बोल रही थी कि वो कल आपसे मिलने आ रही हैं।
सच में चिड़िया, तुम कहीं मुझसे झूठ तो नहीं बोल रही हो ना?
अरे नहीं नहीं कालू भैया, भला मैं आपसे झूठ क्यों बोलूँगी।
अरे गौरी, कल मेरा कोई दोस्त मुझसे मिलने आ रहा है, तो तुम ऐसा करना कि तुम अपने मायके चले जाना।
हाँ मम्मा, मेरा भी नानू से मिलने का बड़ा मन कर रहा है।
अरे तुम्हारा दोस्त आ रहा है या वो तुम्हारी बूढ़ी माँ आ रही हैं? जब वे पिछली बार आई थी तभी मैंने तुमसे साफ साफ बता दिया था कि अगर वह दोबारा इस घर में आई तो या तो वो इस घर में रहेंगी या तो मैं।
अरे गौरी, तुम्हें मेरी माँ से इतना नफरत क्यों है? सभी की सास होती है और मेरी माँ तो तुम्हें उतना तंग भी नहीं करती है।
वो जो भी हो, पर मुझे सास पसंद नहीं। मैं नहीं चाहती कि मैं जिस घर में रहूं वहाँ पर मेरी सास रहे, और मैंने तुम्हें शादी से पहले ही बता दिया था। यह सुनकर कालू कौवा चुप हो जाता है और फिर थोड़ी देर बाद बोलता है,
चिड़िया ने बताया है कि कल माँ आ रही है। प्लीज गौरी, तुम माँ से कुछ मत कहना, पिछली बार भी माँ नाराज होकर गई थी।
अरे देखा देखा जग्गू, मुझे तो पहले से ही पता था कि इसका कोई दोस्त नहीं आ रहा है, वो बुढ़िया ही आ रही होगी। मैं कहीं नहीं जाने वाली, ये घर मेरा है और मैं यहीं रहूंगी। दूसरे दिन सुबह सुबह ही कालू कौवे की माँ आ जाती हैं। जग्गू दरवाजे के बाहर ही खड़ा था। वो अपनी दादी को देखकर उनके गले लग जाता है। अरे जग्गू बेटा, मुझे तुम्हारी बहुत याद आ रही थी, इसीलिए मैं तुमसे मिलने चली आई। तभी नदी से पानी पीकर गौरी कौवे भी वहाँ पर आ जाती है। अरे जग्गू बेटा, हटो हटो, दूर हो जाओ इस बुढ़िया से, न जाने इस बुढ़िया को कैसे कैसे कीटाणु लगे होंगे। अरे अरे बहू, मैं तुम्हारी शक्ल देखने यहाँ नहीं आई हूँ, मैं तो अपने पोते से मिलने आई हूँ, नहीं तो वो कालू तो मुझे कब का भूल चुका है। अरे अरे सासू जी, तुम मिल लिया हो अपने पोते से तो यहाँ से चली जाओ, मैं तुम्हें अपने घर में बिठाकर तुम्हें दाना नहीं खिला सकती। बहू, मैं सिर्फ एक रात ही यहाँ पर रहूंगी। मम्मा मम्मा, मैं दादी के साथ ही रहूंगा, आप दादी से क्यों लड़ाई कर रही हो? मैंने जो कहा सो कहा, अब आप जाओ यहाँ से, नहीं तो आपका बेटा आ जाएगा तो बात बढ़ जाएगी। क्या तुम चाहती हो कि तुम्हारे वजह से हमारे घर में लड़ाई हो? यह सुनकर गौरी की सास रोने लगती है और वहाँ से अपने घर चली जाती है। थोड़ी ही देर बाद कालू कौवा घर आता है। पापा पापा, दादी यहाँ पर आई थी, पर मम्मा ने डांट कर उन्हें भगा दिया यहाँ से।
गौरी, मैंने तो तुमसे विनती की थी कि माँ आए तो उनसे कुछ मत कहना, पर फिर भी तुमने उन्हें भगा दिया। क्या हो जाता अगर माँ एक रात यहाँ पर रह जाती तो?
मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ तुम्हारी माँ को, वो यहाँ पर मुफ्त के दाने तोड़ने आती है।
ऐसा कुछ भी नहीं है, मेरी माँ का जंगल में सबसे बड़ा घर है, वो तो बस यहाँ पर सिर्फ अपने पोते से मिलने आती हैं।
फिर एक दिन जग्गू कौवा खेलते खेलते दूसरे जंगल में अपने दादी के पास मिलने चला जाता है। दादी दादी, मैं आ गया। अपने पोते को अकेला देखकर दादी घबरा जाती हैं। जग्गू बेटा, क्या तुम्हें रास्ते का पता था? तुम अकेले यहाँ पर कैसे आ गए? दादी, अब मैं बड़ा हो गया हूँ, मैं आपसे मिलने अकेले ही आ जाया करूँगा। चलो बेटा, घर के अंदर चलो, मैं तुम्हें लड्डू खिलाती हूँ। जग्गू की दादी उसे अपने घर के अंदर ले जाती हैं और उसे लड्डू खाने को देती हैं।
अगर तुम्हारी माँ को पता चल गया कि तुम यहाँ पर आए थे तो वो तुम्हें बहुत मारेगी। अगर कोई बताएगा तभी तो उन्हें पता चलेगा ना कि मैं यहाँ पर आया था। मैं तो बताऊंगा ही नहीं उन्हें। लेकिन दादी, माँ आपको इतना बुरा क्यों समझती है? बेटा, मैं एक सास हूँ ना, इसीलिए वो समझती है कि सभी सासें बुरी होती हैं। लेकिन आप तो बहुत अच्छी हो दादी, फिर भी माँ आपको ऐसा क्यों समझती हैं? जग्गू शाम तक अपने दादी के पास ही रहता है और रात होने से पहले ही वो अपने घर चला जाता है।
गौरी, हमारे घर की छत खराब हो गई है, अगर बारिश आ गई तो मुसीबत हो जाएगी।
पहले तो मैं अपने सोने का हार बनवाऊंगी, उसके बाद छत की मरम्मत होगी।
ऐसी जिंदगी से तो अच्छा है कि मैं तो अपने माँ के पास ही चला जाऊं।
अरे तो जाओ जाओ, तुम्हें रोका किसने है? ना तो वो तुम्हारी माँ मरेगी और ना ही तुम उसके बात छोड़ोगे। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। ऐसे ही एक दिन बहुत तेज हवा के साथ जोरों की बारिश शुरू हो जाती है। कौवा कौवी और उनका बेटा घर में बहुत डरे हुए थे। तभी उनके घर की छत तेज हवा के कारण उड़ जाती है। उनका घर पूरी तरह से टूट जाता है।
मैंने तो तुमसे पहले ही कहा था कि घर के छत बदल लो, लेकिन तुम्हें तो अपने हार लेने की पड़ी थी।
कालू, अब हम कहाँ जाएंगे?
जाना कहाँ है, मेरी माँ के पास गांव वाले जंगल में चले जाते हैं। माँ का घर बड़ा भी है और मजबूत भी।
अरे नहीं नहीं, मैं वहाँ नहीं जाऊंगी। मैं भले ही यहीं पर मर जाऊंगी, लेकिन मैं वहाँ उस बुढ़िया के घर में नहीं जाऊंगी। आप मेरे साथ चलो, मैं अपने भाई के घर पे चलती हूँ। फिर गौरी कवि अपने पति और अपने बेटे को लेकर तेज बारिश में अपने भाई के घर जाती है। गौरी कवि का भाई उसी जंगल में दूसरी तरफ रहता था। वह अपने भाई के घर पर जाकर दरवाजा खटखटाती है। अरे अरे, इतनी बारिश में कौन है? भाभी, मैं हूँ गौरी, हमारा घर बारिश में टूट गया है, तो आप मुझे अपने घर में आने दे। मेरे साथ मेरा पति और मेरा बेटा भी है। सुनो जी, तुम्हारी बहन आई है, तुम उससे जाकर कह दो कि हमारा घर तो बहुत छोटा है।
क्या कहूँ, जिसे देखो हमारे घर ही मुंह उठाकर चला आता है। रुको तुम यहीं पे, मैं देखता हूँ।
फिर गौरी कवि का भाई दरवाजा खोलता है। हमें अंदर आने दो भाई, मैं तुम्हें पूरी बात बताती हूँ।
गौरी, तुम्हारा घर तो टूट गया है, क्या अब तुम यहाँ हमारा घर तोड़ने आई हो? जाओ जाओ, यहाँ से कहीं और जाओ, मैं तुम्हें अपने घर में नहीं ले जा सकता।
अरे भाई, तुम ये कैसी बातें कर रहे हो? मैं बहन हूँ तुम्हारी।
तुम अपने पति से कहो कि वो तुम्हें दूसरी जगह ले जाए, तुम लोग हमें आधी रात को तंग ना करो। अरे गौरी, देख लिया ना अपने भाई का प्यार, अब तुम मेरे साथ चलो।
फिर कालू कौवा गौरी कवि को लेकर अपने माँ के घर जाता है। वह अपने माँ के घर के बाहर खड़े थे। तभी गौरी कालू से बोली, कालू, क्या मुझे माँ अपने घर के अंदर आने देगी?
हाँ गौरी, माँ तो माँ होती है और माँ अपने बच्चों से हमेशा ही प्यार करती है। वो कभी अपने बच्चों के बातों का बुरा नहीं मानती।
फिर कालू कौवा दरवाज़ा खटखटाता है। अरे कौन है?
माँ, मैं हूँ कालू।
फिर कालू कौवे की माँ जल्दी से दरवाज़ा खोलती हैं। अरे जल्दी से अंदर आ जाओ बेटा, बाहर बहुत बारिश हो रही है। जग्गू कौवा अपने दादी के गले लग जाता है। दादी दादी, हमारा घर टूट गया है। अरे तो कोई बात नहीं बेटा, ये घर भी तो तुम्हारा ही है। अरे गौरी बेटी, तुम्हें बहुत ठंड लग गई होगी, मैं अभी तुम्हें गर्म कंबल देती हूँ। फिर गौरी कवि ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है। मुझे माफ़ कर दीजिए माँ जी, मैंने आपके साथ इतना बुरा व्यवहार किया, पर फिर भी आपने मुझे अपना लिया। अरे कोई बात नहीं गौरी बेटी, मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। फिर वह सब मिलकर खुशी खुशी एक साथ उसी घर में रहने लगते हैं। प्यारे दोस्तों, हमारी इस कहानी को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका धन्यवाद।